आज की इस वीडियो में सीखेंगे One का सभी प्रयोग इन इंग्लिश स्पीकिंग। One का मतलब एक होता है, लेकिन ये अलग अलग जगहों पर, कई सारे जगहों पर अलग अलग मीनिंग से प्रयोग होते हैं। तो इस वीडियो में One से बनने वाले जितने भी वर्ड्स हैं सबका प्रयोग सीखेंगे। जैसे One का मतलब है यह वाला, One का मतलब है वाला या वो, वो वाला, वो वाला, हर या सब कोई, ये वाला, वो, अपना, खुद या स्वयं, में से एक, उनमें से, वो ही वो, एक से एक, कई सारे शब्द हैं और इन सभी का प्रयोग किस तरीके से किए जाते हैं इस वीडियो में सीखेंगे। पहला है One, और ये One का मतलब है हर या फिर सब कोई। जैसे कि आप इसे प्रयोग कर सकते हैं एवरी One की जगह पर। एवरी One जहां पर आप प्रयोग करते हैं वहां पर आप One कर सकते हैं। और ये One इंडेफिनिट प्रोनाउन के अंदर आता है, इंडेफिनिट प्रोनाउन के अंदर आएगा। ये प्रोनाउन कई सारे प्रकार के होते हैं, उसमें से एक इंडेफिनिट प्रोनाउन होता है, उसके अंदर ये One आता है। और ये One प्रोनाउन है तो ये सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट बन सकता है, जिसे बोलते हैं One प्रोनाउन है। और इसका प्रयोग करते हैं ज्यादातर सब्जेक्ट के रूप में, मतलब वर्ब से पहले प्रयोग करते हैं। सबको गरीबों की मदद करनी चाहिए। अब सबको लिखा हुआ है तो या फिर हर कोई को, तो यहाँ पर आप एवरीवन प्रयोग करेंगे। यहाँ पर एवरीवन प्रयोग ना करके आप प्रयोग करेंगे One. जैसे one should help the poor, one should help the poor, सबको गरीबों की मदद करनी चाहिए। सबको माता पिता की इज्जत करनी चाहिए। One should respect parents. तो यहाँ पर देखिए One, और ये One जो है ये सिंगुलर होता है, और ये वर्ब भी लेगा तो सिंगुलर लेगा, लेकिन यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब आ रहे हैं ये शुड, तो हेल्पिंग वर्ब आ रहे हैं तो सिंगुलर प्लूरल का यहाँ पर कोई भी झंझट नहीं है। सब कोई चावल खाता है, यहाँ पर देखिए सेंटेंस प्रेजेंट इंडेफिनिट का है, तो One ईट्स राइस, सब कोई चावल खाता है, तो सब कोई जहां पर बोलेंगे वहां पर आप One प्रयोग कर सकते हैं। आगे देखते हैं One, One का मतलब है वो। अब ये वो किस प्रकार से होगा, किसी को आइडेंटिफाई करवाने के लिए, किसी को पहचान करवाने के लिए आप One का प्रयोग करते हैं। कैसे करते हैं, जैसे राहुल वो है जिसने मेरा बहुत मदद किया था। अब राहुल ने मेरा बहुत मदद किया था, मैंने घर में सबको बताया कि राहुल ने मेरा बहुत मदद किया था और राहुल मेरे घर आ गया। तो मैं कहता हूं कि राहुल वही है जिसने मेरा बहुत मदद किया था। तो सेंटेंस बनेगा Rahul is the one who helped me a lot. या फिर इसे आप ऐसे भी कह सकते हैं कि राहुल बहुत मेरा मदद किया था और राहुल मेरे घर आ रहा है। और मैं कहता हूं कि राहुल घर आ रहा है, किसी ने कहा राहुल कौन है, तो मैं कहता हूं कि राहुल वही है जिसने मेरा बहुत मदद किया था। प्रिया वो है जिसको राहुल ने डांटा था। Priya was the one, Priya वो है हुम राहुल स्कॉल्डेड, जिसको राहुल ने डांटा था। आप देखिए सेंटेंस बनेगा कैसे। सबसे पहले तो यहाँ पर आ जाएगा ये सब्जेक्ट जो भी नाउन होगा वो, इसके बाद आ जाएगा is M R जो कि आप प्रेजेंट के लिए, वाज वर पास्ट के लिए, और इसके बाद आ जाएगा the one, या फिर कहें तो the one भी कर सकते हैं। इसके बाद आएगा पर्सन के लिए प्रयोग कर रहे हैं तो हु भी आएगा, हुज भी आ जाएगा, होम भी आ जाएगा, जैसा भी मीनिंग रहेगा वो। उसके बाद आएगा टेंस के अनुसार सेंटेंस। इस बातों पर ध्यान रखेंगे, कभी मिस्टेक नहीं होगा। जैसे वे लोग वो हैं जो बहुत अच्छे क्रिकेट खेलते हैं, तो सेंटेंस होगा they are the ones. अब ये प्लूरल है तो वन को प्लूरल करने के लिए आप इसमें से एस लगा देंगे, Ones कर देंगे। देखिए they are the ones who play cricket very well, वे लोग वो हैं जो बहुत अच्छे क्रिकेट खेलते हैं। तो इससे आप बना सकते हैं। कोई भी डाउट है तो आप कमेंट कीजिए। Ones, ये Ones का मतलब है वाला या वो, दो मीनिंग के लिए। किसी चीज को सेलेक्ट करने के लिए, जब आप किसी चीज को सेलेक्ट करते हैं, चुनते हैं, तो वहां पर आप Ones का प्रयोग करते हैं। मुझे काला वाला चाहिए, इस समय दुकान में गया और कपड़ा खरीद रहा हूं, तो मैंने कहा वो मुझे काला वाला चाहिए, तो मुझे काला वाला चाहिए तो मतलब क्या मैं सेलेक्ट कर रहा हूं, तो सेंटेंस होगा I want, मुझे चाहिए ब्लैक वन, काला वाला। तो कोई भी कलर है, कलर के बाद अगर आप वन लिखते हैं तो आपका हो जाएगा जैसे red one, green one, yellow one, pink one, ऐसे आप बोल सकते हैं। और हिंदी में हो जाएगा हरा वन, पीला वन, लाल वन, इस प्रकार से। क्या तुम हरा वाला चाहते हो, do you want green one. यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कोई भी कलर के साथ वन आ रहा है। मैं लाल वाला चाहता हूँ, I want red one, I want red one, मैं लाल वाला चाहता हूँ। तो ऐसे सेंटेंस आप बना सकते हैं कई सारे, जहां पर आप बोलते हैं वाला या वो, जैसे मुझे वो वाला चाहिए, तो यहाँ पर आगे हम सीखेंगे कि वो वाला के लिए क्या प्रयोग होगा।
यह पर आपका पहला प्रयोग है this one, और ये this one का मतलब है यह वाला। जैसे बोलते हैं ना मुझे ये वाला चाहिए, मुझे ये प, ये वाला पसंद है, मैं यह वाला लैपटॉप लूंगा, तो इससे आप बोल सकते हैं। तो इसका प्रयोग कब करते हैं? जब नजदीक के लिए आप प्रयोग करेंगे, जब कोई चीजें आपके नजदीक में हो जिससे आप टच भी कर सकते हो कि मुझे ये वाला चाहिए, मुझे ये वाला चाहिए, मैं ये वाला चाहता हूं, मैं ये वाला खरीदना चाहता हूं, उस तरीके से आप प्रयोग करते हैं। मैं यह वाला लेना चाहता हूं, तो सेंटेंस कैसे बनेगा? I want, मैं चाहता हूं, यह वाला मतलब this one हो जाएगा, लेकिन लेना चाहता हूं तो लेना के लिए अंग्रेजी यहाँ पर लिखेंगे to take. I want to take, मैं लेना चाहता हूं, this one यह वाला। जिससे रवि यह वाला बैट से खेलेगा, तो सेंटेंस कैसे बनेगा? रवि वांट्स, आप देखिए रवि खेलेगा, तो सेंटेंस आपको यहाँ पर इस प्रकार से बनाना पड़ेगा कि रवि will play, Ravi खेलेगा विद this या फिर विद the bat, मतलब Ravi will play with the bat. अब यहाँ पर यह वाला या फिर यह वाला बैट, तो यहाँ पर कैसे होगा? विद this one bat, यहाँ पर ऐसे कर सकते हैं, मतलब Ravi will play with this one bat, Ravi यह वाला बैट से खेलेगा। तो यह वाला मतलब this one, यह वाला बैट this one bat, ऐसे बैट मतलब बल्ला, ऐसे बोल सकते हैं। अब आगे है these ones, और इसका मतलब है ये वाला। इसका प्रयोग कब करते हैं? इसका प्रयोग करते हैं बहुवचन के लिए, मतलब प्लूरल के लिए, और नजदीक के लिए, मतलब नजदीक के लिए प्रयोग करते हैं। बहुवचन हो, कई सारे हो, लेकिन नजदीक हो, तो सेंटेंस होगा मेरा ये वाला सामान है, मेरे पास बहुत सारे सामान है यहाँ पर, मैं कहता हूं कि मेरा ये वाला सामान है, तो मैं इस सेंटेंस में बोलूंगा my products are these ones. These ones मतलब ये वाला, काफी सारे हैं तो इसलिए प्लूरल है। सुमन ये वाला बाजार से लाया है, Suman has brought these ones from market. यहाँ पर आप देख सकते हैं कि these ones मतलब ये वाला, मतलब काफी सारे हैं, एक से ज्यादा है। अगला वर्ड है वंस, और ये वंस का मतलब है अपना। जैसे अपना के लिए आप प्रयोग करते हैं ना, माई प्रयोग कर लेते हैं, यो पर योर प्रयोग कर लेते हैं, हिज प्रयोग कर लेते हैं, हर प्रयोग कर लेते हैं। उसी तरीके से यहाँ पर वंस है जिसका मतलब है अपना। ये वंस पॉजेसिव एडजेक्टिव कहलाता है। ये पॉजेसिव एडजेक्टिव कहलाता है, जो कि पोजीशन को दिखाता है। जैसे कि मेरा, ये मेरा पेन है, तो यहाँ पर मेरा, तो यहाँ पर मेरा जो शब्द है अंग्रेजी में होगा माई, और ये माई शब्द जो है ये पॉजेसिव एडजेक्टिव कहलाता है। इसे सभी को अपने देश की सेवा करनी चाहिए, तो सभी को अपने देश की सेवा करनी चाहिए, तो One should serve, सभी को सेवा करनी चाहिए, Ones कंट्री मतलब अपने देश की। तो ध्यान रहे कि ये Ones तभी आएगा जब इसका सब्जेक्ट One रहेगा। जैसे I subject रहेगा तभी माई के लिए, मेरा के लिए अंग्रेजी में माई आएगा। You subject रहेगा तभी तुम्हारा के लिए, आपका के लिए योर आएगा। मतलब यहाँ पर देखा जाता है कि सेकेंड पर्सन के बारे में बात हो रही है, फर्स्ट पर्सन के बारे में बात हो रही है, किसके बारे में बात हो रही है, उसके अनुसार होता है। लेकिन यहाँ पर Ones प्रयोग तभी होगा जब सब्जेक्ट One होगा। हम लोगों को अपने देश की सेवा करनी चाहिए, We should serve our country. यहाँ पर देखिए we subject है तो वी का पॉजेसिव एडजेक्टिव our होता है, यहाँ पर आवर आ गया। सभी को अपने बड़ों की इज्जत करनी चाहिए, One should respect, सभी को इज्जत करनी चाहिए, Ones एल्डर्स मतलब अपने से बड़ों की या अपने बड़ों की, ऐसे प्रयोग करेंगे। सभी को अपना काम करना चाहिए, One should do, सभी को करना चाहिए, Ones वर्क मतलब अपना काम। जैसे बोलते हैं मैं अपना काम करता हूँ, I do my work. आप अपना काम करते हो, you do your work, ऐसे हो जाता है। इसी तरीके से यहाँ पर One का Ones हो जाता है पॉजेसिव एडजेक्टिव। आगे है Oneself, इसका हिंदी मतलब है खुद या स्वयं। ये कैसे बना है, इसे आप बोलते हैं ना my self, आप बोलते हैं your self. उसी तरीके से यहाँ पर One का Oneself बना हुआ है। My self का मतलब क्या हो गया, मैं खुद। Your self का मतलब क्या हो गया, आप खुद, आप स्वयं। तो इसी तरीके से Oneself का भी मतलब है खुद या स्वयं, लेकिन कब, जब सब्जेक्ट One रहेगा। देखिए Oneself है क्या, ये भी प्रोनाउन है, लेकिन ये रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन के अंदर है, जो रिफ्लेक्ट करता है, जो दर्शाता है खुद को। सब कोई अपना काम स्वयं करता है, तो One डज, सब कोई करता है, Ones वर्क मतलब अपना काम खुद या स्वयं, मतलब Oneself. यहाँ पर देखिए Ones का भी प्रयोग हो गया, Oneself का भी प्रयोग हो गया और One का भी हो गया, मतलब एक ही सेंटेंस में तीन तरीके से प्रयोग हो गया।
सब खुद कड़ी मेहनत करते हैं, सब खुद कड़ी मेहनत करते हैं। तो अब करते हैं तो करते हैं के लिए यहाँ पर क्या हो जाएगा, One डज, सब कोई करते हैं, वर्क हार्ड, यहाँ पर लिखा हुआ है वर्क हार्ड, सब कोई करते हैं वर्क हार्ड। यहाँ पर चाहे तो आप हार्ड वर्क लिख सकते हैं। इस वर्क को यहाँ से हटा करके one does hard work oneself, सब कोई खुद कड़ी मेहनत करते हैं। तो यहाँ पर कैसे बनेगा, One डज सब कोई करता है, हार्ड वर्क कड़ी मेहनत, Oneself मतलब खुद। आगे सब कोई खुद यह काम कर सकता है, क्योंकि करना बहुत आसान है और इससे आप कई सारे जगहों पर बोलते हैं। जैसे one can do this work, सब कोई यह काम कर सकता है, Oneself मतलब खुद स्वयं अपने से। अगला है that one और इसका मतलब है वह वाला। इसका प्रयोग करते हैं दूर की चीजों के लिए, आप इशारा करके बोलते हैं कि मुझे वो वाला चाहिए, मैं वो वाला खरीदना चाहता हूँ, मैं वो वाला लेना चाहता था, तुम वो वाला ले सकते हो। तो सेंटेंस बनेगा you can take, तुम ले सकते हो, that one मतलब वो वाला। हम लोग वो वाला मोबाइल खरीदेंगे, we will buy, हम लोग खरीदेंगे, that one mobile मतलब वो वाला मोबाइल। आगे है those ones और इसका भी मतलब है वो वाला, लेकिन ये प्रयोग होते हैं बहुवचन के लिए, बहुवचन भी हो और दूर भी हो वहां पर प्रयोग करते हैं। वो वाला पेड़ किसका है, तो पेड़ वहां पर एक नहीं है, काफी सारे पेड़ है। तो मैंने कहा अंग्रेजी में whose trees are those ones, तो मतलब वो वाला पेड़ किसका है। तो यहाँ पर हो गया मैं वो वाला देखकर आया था, मतलब कोई सामान है मैं वो वाला देखकर आया था, लेकिन ये लोग ये ले रहे हैं। तो सेंटेंस होगा कि I had come, मैं आया था, हैविंग सीन देखकर, those ones मतलब वो वाला। अब यहाँ पर देखिए आप बोल सकते हैं this one, those ones, these ones, my one, your one, one one, our ones, yellow one, their ones, his one, her one, et cetera. ऐसे कई सारे शब्द के साथ तो आप प्रयोग कर सकते हैं। अगर कोई शब्द प्लुरल होगा तो ones कर देंगे, सिंगुलर रहेगा तो one ही रखेंगे। आगे है one of और इसका मतलब है में से एक, जैसे ग्रुप में किसी एक के लिए, जैसे यहाँ पर कई सारे लोग हैं और उसमें से मैं किसी एक की बात करना चाहता हूँ तो बनेगा मेरे दोस्त में से एक अंग्रेजी बोलना जानता है। मेरे दोस्त में से एक मतलब दोस्त कई सारे हैं और उसमें से कोई एक, तो सेंटेंस होगा One of my friends, मेरे दोस्तों में से एक, knows how to speak English, मतलब अंग्रेजी बोलना जानता है। और मैं बता दूं कि सब्जेक्ट जो है ये One है, मतलब ये मेन पार्ट सब्जेक्ट का ये है और इसी के अनुसार वर्ब आएगा, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं सिंगुलर नो आया हुआ है। आप ऐसा ना करें कि my friends को देख करके नो कर दे, नहीं, सब्जेक्ट One होता है और मेरा फोकस भी One पर ही है। कार में से एक खराब है, कई सारे कार पार्क किए हुए हैं और कई सारे कार में से एक कार ऐसा है जो खराब है, तो सेंटेंस होगा one of cars is bad. तो मैं बात कर रहा हूं One की, मतलब एक की मैं बात कर रहा हूं, इस वजह से वर्ब यहाँ पर इज आ रहा है। अब है One वर्सेस ए, और ये मतलब होता है दोनों का एक, चाहे मैं ए बोलूं एक होगा, One बोलूं एक होगा, तो फिर डिफरेंस क्या है। One का प्रयोग तब करते हैं जब जोर दे करके आप बोलते हैं, और ए का प्रयोग तब करते हैं जब आप सामान्य तरीके से बोलते हैं, आर्टिकल के रूप में आप प्रयोग करते हैं। लेकिन यहाँ पर देखना यह होगा कि जब आप जोर दे करके बोलते हैं तो आप वहां पर One प्रयोग कर लें, सामान्य तरीके से ए प्रयोग कर लें। देखते हैं सेंटेंस में, मेरे पास एक कार है, तो मैं बोलता हूं I have a car, और जनरली यही बोलते हैं। लेकिन अगर मैं बोलता हूं I have one car, इसका मतलब क्या है? इसका भी मतलब सेम है और सेंटेंस गलत भी नहीं है। तो यहाँ पर क्या वो One कार वाला में एम्फेसाइज किया हुआ है। यहाँ एक गाय है, there is a cow here, यहाँ पर आ गया एक के लिए। और यहाँ पर दूसरा भी है इस प्रकार से कि there is one cow here, there is one cow here, यहाँ पर One काउ आ गया, ये एम्फेसाइज करके हुआ। आगे है One of those, और इसका मतलब है उनमें से है, जैसे मेरा भाई उनमें से है जो सरकारी नौकरी करता है, तो my brother is one of those who does a government job. यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो गवर्नमेंट जॉब करते हैं, तो यहाँ पर One of those आ गया, उनमें से है, मतलब कई सारे हैं उनमें से है। रमेश उनमें से है जो लोगों की मदद करता है। रमेश इज, रमेश है One of those, उनमें से, who helps others, जो लोगों की मदद करता है। आगे है मोर देन One, और इसका मतलब है एक से ज्यादा, जैसे बोलते हैं तुलना करने के लिए, एक से ज्यादा पेन मेरे पास नहीं है, I don't have more than one pen. एक से ज्यादा लड़का बाजार गया है, more than one boy has gone to market. तो यहाँ पर देखिए मोर देन One बॉय, यहाँ पर जो सब्जेक्ट होगा, यहाँ पर ये One बॉय जो लिखा हुआ है ये One के अनुसार आएगा।
आगे है the one और इसका मतलब है वो ही वो, जिसे किसी को पहचान पहचानवाने के लिए आप करते हैं। तुम वही हो जिसने मेरा फोन चुराया था, तो you are the one who had stolen my phone. Suman वही है जिसने तुम्हारा मदद किया था, Suman is the one who had helped you. यहाँ पर आप देख सकते हैं कि Suman is M R present के लिए, इसके बाद the one प्रयोग होगा और इसका मतलब होगा वही, इस तरह से। So guys, thanks for watching, that's all for today.